हेलो नमस्कार, स्वागत है आपका फिर से घटना चक्र पुनर्विलोकन MCQ सीरीज में। हम जो देखेंगे भारत का भूगोल जो क्लास थ्री होने वाली है। तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम को गवाए। तो आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है क्या, पठार, ठीक है। इससे पहले हमने क्या क्या देख लिया, तो इससे पहले हमने पर्वत देख लिए, ठीक है। पर्वत दक्षिण भारत के पर्वत भी देख लिए, मध्य भारत के पर्वत भी देख लिए, पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट भी हमने देख लिया। तो आज जो पठार होने वाला है, तो पहला प्रश्न आपके सामने दिख रहा होगा कि भारत के दक्कन के पठार पर बेसाल्ट निर्मित लावा जो है सेलों का निर्माण हुआ है। तो ये पूछा है कि कौन से काल में हुआ है। ये ऐसे उत्तराखंड पीएससी ने पूछा हुआ प्रश्न है 2012 में। तो ये हुआ था आपका क्रिटेशियस युग में, ठीक है। क्रिटेशियस युग में आपको यहाँ पर याद रखना है। अब आपको क्रिटेशियस युग और उसके बाद प्री कैम्बियन, ठीक है, फेनरोजाइक, फिर सेनोजाइक, ऐसे आपको कल्प देखने को मिलेंगे। तो ये कल्प आपको टोटल है जो याद रखना है, तो आप इसको गूगल पर सर्च करके एक बार देख सकते हो, उनको याद करने की कोशिश कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेघालय का पठार, ठीक है, भाग ए हिमालय श्रेणी का, प्रायद्वीपीय खंड का, पूर्वी घाट पर्वतीय का या सतपुड़ी श्रेणी का। देखो अब मेघालय आपका यहाँ पर है, ठीक है, और आप बोलोगे और आपका प्रायद्वीपीय भारत ये यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। और इधर क्या आ जाता है आपका, इधर आ जाता है हिमालय, क्या आ जाता है हिमालय। तो जिसने पढ़ा नहीं होगा उसको तो और क्या लगेगा कि हिमालय का भाग है, लेकिन ये आपका किसका है, तो ये आपका प्रायद्वीपीय खंड का भाग हो जाएगा, ठीक है। इसके बीच में जो आपको गैप देखने को मिलता है, ठीक है, इस गैप को अपन किस नाम से जानते हैं, तो इस गैप को अपन मालदा गैप के नाम से जानते हैं, ठीक है। ये वाला कौन सा, मालदा गैप। अब क्वेश्चन में आ जाए मालदा गैप किन के बीच है आपसे, तो ये याद रखना इधर का प्राय प्रायद्वीपीय जो भारत है और इससे मेघालय का पठार, ठीक है। और उसके अलावा और पठार भी पूछे तो आपको इधर छोटा नागपुर का पठार याद रखना है। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर, मालदा गैप, मालदा गैप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, यहाँ पर पठार आपको दिख रहा होगा, ठीक है। ये पठार देखो, ये आपको बुंदेलखंड का पठार, बघेलखंड का पठार, मालवा का पठार, इसके अलावा आपको राजस्थान में मारवाड़ का पठार दिखा है, ठीक है, मारवाड़, मारवाड़ का पठार। उसके अलावा ये आपको यहाँ पर गुजरात में काठियावाड़ा का पठार दिखा है, ठीक है, कठियावाड़ा। उसके अलावा दक्कन का पठार महाराष्ट्र में, ठीक है, कर्नाटक में कर्नाटक का पठार, फिर तेलंगाना में तेलंगाना का पठार, इसको हम रायल सीमा का पठार भी कहते हैं। फिर दंडकारण्य पठार, फिर छोटा नागपुर का पठार दिखेगा, और फिर शिलोंग का पठार या मेघालय का पठार दिखेगा, ये मेघालय का पठार। इसके बीच में जो गैप है ना आपको, इसको बोलते हैं Malda gap, Malda gap. Next question पे चलते हैं। छोटा नागपुर का पठार है, देखो ये नहीं पूछा है कहाँ पर है कैसा है, तो इन्होंने क्या पूछा, एक अग्र गंभीर है, एक गर्त है, एक पद स्थलीय है, एक संप्रदाय भूमि मैदान है। अब पठार से आ रहा है तो देखो भूमि तो हो नहीं सकती संप्रदाय, ठीक है। अब गर्त भी नहीं हो सकता, गर्त मतलब गड्ढा। अब क्या आ रहा, पद स्थलीय और अग्र गंभीर। अब दोनों में से क्या, अब पद स्थलीय मैंने आपको बताया था ये हिमालय है, ठीक है, ये हिमालय आपका।
ये हिमालय, हिमालय से निकलने वाली नदियां जहां पर आपकी पद स्थली पर रहता है वहां क्या रहता है, भाबर रहता है, ये मैंने आपको बताया। तो पद स्थली भी नहीं होगा तो क्या हो जाएगा, अग्र गंभीर हो जाएगा, ठीक है। छोटा नागपुर का पठार, आपको ये चीज यहाँ पर याद रखना है, छोटा नागपुर के पठार के बारे में। और ये जो रहता है ये विभिन्न ऊंचाई और ऊंचाई के जो पठार रहते हैं ना, इनका क्रम मिलता है। तो मध्य पश्चिमी भाग पर जो पाट भूमि स्थित है जिसकी अधिकतम ऊंचाई 1100 मीटर मिलती है, इस पठार के प्रत्येक दिशा के सोपन में मिलती है, तो इस कारण इसका जो ढाल रहता है तीव्र रहता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अरावली और विंध्य पर्वत के मध्य कौन सा पठार स्थित है? MPPSC 2008 में पूछा गया प्रश्न है आपका। तो कौन सा हो जाएगा, अरावली और विंध्य के बीच में। तो देखो यहाँ पर अपन देख लेते हैं, अपन को अरावली पता है कहाँ पर है, राजस्थान में। ये अपन ने अरावली पर्वत श्रृंखला यहाँ पर बना दी, ठीक है। अब उसके अलावा आपको यहाँ पर पता है कौन सा अभी देखा था हमने, मालवा का पठार, ठीक है। इधर आपने बुंदेलखंड का देखा था, इधर बघेलखंड का देखा था, और इधर आपको कौन सी देखने को मिलेगा, तो यहाँ विंध्य दिखेगी, फिर नर्मदा नदी निकलती बहती हुई निकलती है, फिर आपका सतपुड़ा आ जाएगा। तो कौन सा पठार देखा आपको, मालवा का पठार। इसका आंसर क्या हो जाएगा, मालवा का पठार, ठीक है। कहाँ पर है, ए आपका सही हो जाएगा, मालवा का पठार। अब छोटा नागपुर का पठार आपको यहाँ पर देखा छत्तीसगढ़ में, ठीक है। दक्कन का पठार अपन ने देखा तो महाराष्ट्र वाले क्षेत्र में। प्रायद्वीपीय पठार, तो ये पूरा प्रायद्वीपीय हो जाएगा जिसको हम प्रायद्वीपीय पठार कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, दंडकारण्य क्षेत्र अवस्थित है, तो कहाँ पर है आपका, छत्तीसगढ़ एवं मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ एवं उड़ीसा में, झारखंड एवं उड़ीसा में, आंध्र प्रदेश एवं झारखंड में। तो दंडकारण्य प्रदेश आपको पता है कि छत्तीसगढ़ वाला भाग, ये जो छत्तीसगढ़ है, ठीक है, और फिर इधर आपका उड़ीसा, तो इन दोनों में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से मेघालय का पठार का अंश नहीं है, भुवन पहाड़ी, गारो, खासी, जयंतिया। तो अब आपको इसमें याद रखना है कि कौन सा आपका मेघालय के पठार का अंश नहीं है। तो इसमें देखो आंसर से अपन को भुवन पहाड़ी जो है ये नहीं दिखेगी, ठीक है, किसका, मेघालय का पठार का। इसके अलावा भुवन पहाड़ी कहाँ पर है, तो ये आपको मिजो हिल्स में, कहाँ पर है, मिजो हिल्स में, ठीक है, मिजो हिल्स, जिसे आप मिजो हिल्स भी कहते हैं, या मिजोरम में आपको देखने को मिलेगी। अब गारो खासी जयंतिया, तो ये आपको कहाँ पर देखने को मिलेगी, तो ये मेघालय में। मेघालय अपन ने यहाँ पर देखा, जो आप देखा अपन ने यहाँ पर कौन कौन सी है, तो आपको पहले याद रखना है गारो, फिर खासी, फिर जयंतिया, ये तीनों आपको मेघालय में देखने को मिलेगी। भुवन हिल्स तो मिजो हिल्स में दिखेगी। नेक्स्ट, निम्न में से किस तट को भारत का औसत समुद्र तल से नापा जाता है? तो किसको नापा जाता है आपका, मुंबई से, चेन्नई से, कोचिंग से, विशाखापत्तनम। तो इसका सही आंसर चेन्नई से आपका नापा जाता है। अब ये आंसर दिख रहा है, क्वेश्चन दिख रहा होगा, देखो चेन्नई यहाँ पर है, ठीक है। उसके अलावा मुंबई आपका यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है, ये आपको दिख रहा होगा। फिर उसके अलावा आपको कोचिन, तो कोचिन अभी यहाँ पर नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो इसका आंसर ऐसे चेन्नई हो जाएगा। ये चीज आपको यहाँ पर याद रखना है। चेन्नई से क्या रहता है, समुद्र तल आपका नापा जाता है, ये चीज यहाँ पर आपको याद रखना है। फिर भारत के प्रादेशिक जल क्षेत्र का विस्तार है कितना है, तो ये आपको याद रखना है 12 समुद्री मील तक, ठीक है। अब जैसे अपन ने चेन्नई से मापा तो यहाँ से 12 समुद्री मील तक अपना क्या जल प्रादेशिक क्षेत्र आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की तटीय रेखा कुल लंबाई कितनी है, तो ये कितनी हो जाएगी आपकी इसमें, तो सात हजार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर, ठीक है। अब ये क्या है आपकी फिक्स है, लेकिन आपको यहाँ पर क्या दिख रहा है, दिख नहीं रहा, तो लगभग आप यह पिचहत्तर सौ किलोमीटर कर सकते हैं, यह इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारत के किस राज्य की समुद्र तट सबसे अधिक लंबा है? तो किस राज्य का आपको समुद्र तट सबसे अधिक लंबा देखने को मिलेगा? यहाँ पर आंध्र प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, तो चार ऑप्शन आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे। तो देखो ये वाला ऑप्शन इधर मैप भी आपके लिए इसलिए लेकर आया हूँ कि आपको समझने में दिक्कत नहीं हो। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर दिख रही होगी, इतना आपको लंबा जो है ये आपको गुजरात दिखेगा, ठीक है, यहाँ तक। तो गुजरात की सीमा कितनी हो जाएगी? तो गुजरात की हो जाएगी बारह सौ चौदह दशमलव सात किलोमीटर, ठीक है, बारह सौ। उसके अलावा फिर महाराष्ट्र, तो महाराष्ट्र की ज़्यादा नहीं है, ठीक है, महाराष्ट्र की छः सौ बावन है, कितनी, छः सौ बावन, छः सौ बावन दशमलव छः किलोमीटर। उसके अलावा फिर हमारे पास क्या है, आंध्र प्रदेश। तो अब आंध्र प्रदेश की कितनी हो जाएगी, ये इधर आंध्र प्रदेश नौ नौ सौ, नौ हज़ार नहीं, नौ सौ तिहत्तर दशमलव सात किलोमीटर, ठीक है। उसके अलावा फिर अपन को एक और ऑप्शन में क्या दे रखा है, आंध्र प्रदेश हो गया, ठीक है, फिर तमिलनाडु आपको दे रखा है। तो तमिलनाडु आपको यहाँ पर, तमिलनाडु की कितनी हो जाएगी, तमिलनाडु यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, यहाँ से यहाँ तक है, ठीक है, तमिलनाडु ये। उसके अलावा आपका गुजरात भी हो गया, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, फिर आंध्र प्रदेश, तो ये आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो कौन सा हो जाएगा सबसे ज़्यादा, आंध्र प्रदेश, ठीक है, ये यहाँ पर याद रखना। किस सबसे लंबी है, तो किसकी हो जाएगी आपकी, गुजरात की हो जाएगी। देखो ये MPPSC में पूछा हुआ, UP, Uttarakhand PSC, Uttarakhand PSC, UP DA में, यूपीपीएससी में, ये भी यूपीपीएससी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में कितने राज्य तट रेखा से लगे हुए हैं? अब देखो ऐसे देखा जाए तो कितने राज्य आपके लगे हुए हैं, देखो ये गुजरात हो गया एक, ठीक है, फिर महाराष्ट्र हो गया दो, ठीक है, ऐसे बना रहा हूं मैं, इधर देख लो, ये देखो गुजरात हो गया एक, दूसरा महाराष्ट्र, तीसरा गोवा, चौथा कर्नाटक, पांचवा केरल, छठा तमिलनाडु, सातवां आंध्र प्रदेश, आठवां उड़ीसा और नौवां वेस्ट बंगाल, ठीक है, नौ राज्य आपके लगते हैं। अब सबसे लंबी तो अपने गुजरात की बात कर ली, अब गोवा की सबसे छोटी हो जाएगी, ठीक है, ये चीज आपको याद रखना है। देख लो यहाँ पर दिख रहा होगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये चीज आपको यहाँ पर याद रखना है। और इनकी कितनी किलोमीटर है आपकी टोटल सीमा तटीय रेखा, तो आपको याद रखना है सात पिचहत्तर सौ किलोमीटर लगभग याद रख लेना, ठीक है। और एडजस्ट पूछे कितना हो जाएगा तो आपको याद रखना है सात हजार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वाधिक तटीय अपरदन होता है तो कैसे होता है, लहरों से, धाराओं से, ज्वार भाटा से या सुनामी लहरों से? तो ये याद रखना लहरों से ज्यादा आपका तटीय अपरदन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपको यत्र तत्र कुछ अनोखे डेनमार्क वासी मिल जाएंगे, ठीक है। ये यूपी, यूपीएससी का क्वेश्चन है तो इसलिए थोड़ा सा अजब दिखेगा, परंतु उसका कारण ये है कि डेनमार्क की चौकी हुआ करती थी। यह एक अनूठा नगर, उसका दुर्ग, सुंदर गिरजाघर, नया जेरूसलम, सुनी सड़कें, उजड़ा तटगृह सब मिलकर अद्भुत रत्न बन जाते। इस उचित में वर्णित स्थान है, तो किसका वर्णित स्थान आपको देखने को मिलेगा उचित में? तो देखो इसका आपको ये बताना है कि ये जो बता रहा है किसके बारे में आपको यहाँ पर सही देखने को मिलेगा। तो देखो देखने को मिलेगा इसमें सही आंसर आपको तमिलनाडु देखने को मिलेगा, ठीक है। क्या देखने को मिलेगा आपको? तमिलनाडु आपको यहाँ पर याद रखना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर दिख रहा होगा आपको, चलो ठीक है ये क्वेश्चन कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ और आगे की क्या कि तमिलनाडु आंध्र प्रदेश के तट को किस नाम से जाना जाता है। तो किस नाम से आपका जाना जाता है तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के तट को? तो ये जाना जाता है आपका, देख लो यहाँ पर देख लेते हैं, उसके बाद ये यहाँ से यहाँ तक आपको क्या ये कच्छ दिखेगा, ठीक है कच्छ। फिर ये यहाँ से यहाँ से कठियावाड़ा, फिर कोंकण दिखेगा महाराष्ट्र से कर्नाटक, फिर मालाबार तो आपका केरल, केरल वाला राज्य आ जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पर आपको केप कोमोरिन देखने को मिलेगा। फिर आपका आता है कोरोमंडल आपका आंध्र प्रदेश तक, ठीक है तमिलनाडु से। फिर यहाँ से आपका आंध्र प्रदेश से उड़ीसा तक आपको नॉर्दर्न सरकार बोलते हैं। फिर हमको उड़ीसा के इस वाले क्षेत्र से वेस्ट बंगाल तक उत, उत्कल प्लेन बोलते हैं हम, ठीक है इसको। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, समझ में आया। यहाँ पर भी आपको दिख रहा होगा इसको, तो इसको एक मैप बना के आप चाहो तो याद रख सकते हो। जब एग्जाम में आता है तो जब हमको क्या थोड़ी सी दिक्कत होती है इसको देखने में, तो इसका ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? आंध्र, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश। तो तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश अभी मैंने यहाँ पर बताया, ठीक है। आपको क्या क्या बोला जाता है इसको? कोरोमंडल, कोरोमंडल, ठीक है। अब यहाँ पर आ जाएगा आपका केरल से, केरल वाले राज्य में, तो इसको हम क्या बोलते हैं? मालाबार, ठीक है मालाबार। ये चीज आपको यहाँ पर याद रखना है, ठीक है। उसके अलावा फिर महाराष्ट्र से यहाँ तक, तो इसको हम कोंकण बोलते हैं, क्या, ठीक है, क्या बोलते हैं? कोंकण। ये आपको यहाँ पर याद रखना है, क्या बोलते हैं? कोंकण, ठीक है कोंकण। फिर ये वाला आपको पता होगा क्या है? काठियावाड़ा, ठीक है, क्या है? काठियावाड़ा, ये यहाँ पर दिख रहा होगा काठियावाड़ा। फिर इधर वाला जो था सर क्रीक, जो कच्छ था, कच्छ वाला हो जाएगा। इधर डेल्टा क्षेत्र हो जाएगा, ठीक है, उत्तरी का, जिसे हम उत्तरी सरकार भी बोलते हैं, आंध्र प्रदेश तक। फिर कोरोमंडल इधर आपको देखने को मिलेगा। इधर हम तमिलनाडु में कन्याकुमारी जो देखने को मिलता है ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के पश्चिमी तट मैदान के उत्तरी भाग को जिस अन्य नाम से भी जाना जाता है तो वह है कौन सा? देखो पहले बोल रहा भारत, भारत के पश्चिमी, तो ये कौन सा जाता? पूर्वी, और ये हो जाता पश्चिमी। अब पश्चिमी हमको पता चल गया इधर की, मैदान के उत्तरी भाग में, ठीक है, मैदान के उत्तरी भाग में याद रखना। तो मैदान आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा? यहाँ पर तो यहाँ पर आपको कौन सा मैदान देखने को मिलेगा? तो ये आपको देखने को मिलेगा संकीर्ण मैदान, ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं? कोंकण। तो अब यहाँ पर आपको मैदान देखने को मिलेगा, ठीक है। तो क्या बोलते हैं हम इसको? कोंकण, ठीक है। महाराष्ट्र से आपका कहाँ तक? कर्नाटक वाले को हम क्या बोलते हैं? कोंकण। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? कोंकण हो जाएगा, ठीक है। ये चीज आपको यहाँ पर याद रखना है। अब कर्नाटक तट तो आप सभी को पता है, मालाबार आप सभी को पता है, केरल वाले जो ये यहाँ तक, ठीक है, केरल को फिर कोंकण बोलते हैं, फिर कोरोमंडल बोलते हैं, ठीक है। ये चीज आपको यहाँ पर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का सर्वोच्च शिखर पाल्यान शिखर या सैडल पीक स्थित है। तो कहाँ पर स्थित है आपका ये? ये आपको दिख रहा होगा कि वृहत निकोबार में, मध्य अंडमान में, लघु अंडमान में, उत्तरी अंडमान में। अब देखो सबसे पहले आप ये दिख रहा होगा, ये अपना जो है यहाँ पर जो द्वीप समूह है ना, ये द्वीप समूह आपको यहाँ पर बड़े करके मैप लेकर आया हूँ। तो सबसे पहला वाला उत्तरी अंडमान, फिर मध्य अंडमान, फिर दक्षिणी अंडमान, ठीक है। फिर आपका पोर्ट ब्लेयर आ जाएगा, अंडमान सागर आ जाएगा, फिर लघु अंडमान आ जाएगा, फिर आपका कार निकोबार आ जाएगा, फिर ये जो द्वीप निकोबार द्वीप समूह, ठीक है, इसमें भी आपको तसराना, कच्छल, बामफोका, नागकारी, लिटिल निकोबार, ग्रेट निकोबार ये देखने को मिलेंगे। तो इसमें आपको सही आंसर क्या हो जाएगा? उत्तरी अंडमान। तब देखो उत्तरी अंडमान कहाँ पर है? यहाँ पर है। यहाँ पर आपको कौन सी इसकी सर्वोच्च चोटी देखने को मिलेगी, तो उसका नाम क्या है? सैंडल पीक, ठीक है, सेडल पीक, सैंडल नहीं सेडल पीक, ठीक है, सेडल पीक, ये आपको यहाँ पर याद रखना है। मध्य फिर दक्षिणी। अब आपसे पूछा जाता है कि कौन से अंडमान के कौन से द्वीप पर पोर्ट ब्लेयर स्थित है, तो पोर्ट ब्लेयर आपका कहाँ पर हो जाएगा? तो ये याद रखना है यहाँ पर पोर्ट ब्लेयर, ये हो जाएगा आपका दक्षिणी अंडमान में, ठीक है, दक्षिणी अंडमान। अब यहाँ से क्वेश्चन क्या बनता है कि 10 डिग्री अलग करता है, तो लघु अंडमान को कार निकोबार से, ठीक है, किसको? लघु अंडमान को कार निकोबार से अलग करता है। ये चीज आपको यहाँ पर याद रखना है 10 डिग्री के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंडमान व निकोबार द्वीप समूह है, तो कहाँ पर है आपके? आपको पता है बंगाल की खाड़ी के दो द्वीप, बंगाल की खाड़ी के द्वीप समूह, बंगाल अरब सागर के द्वीप समूह, हिंद महासागर के दो द्वीप। तो ये आंसर आपको पता है इसका, ये क्या है? बंगाल की खाड़ी के द्वीप समूह, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 10 डिग्री पृथक करता है, तो देख लो 10 डिग्री लघु अंडमान को और कार निकोबार से अलग करता है, ठीक है। आप ऑप्शन में क्या पढ़ लेते हैं? अंडमान और निकोबार, ठीक है, अंडमान और म्यांमार, भारत और श्रीलंका, लक्षद्वीप और मालदीव, ये तो हो नहीं सकते ये तीनों। तो अंडमान को निकोबार से अलग करता है, पहली चीज ये याद रख लेना, अगर क्वेश्चन ऐसे बना तो अंडमान को निकोबार से अलग करता है, फिर ज्यादा डीप में बना तो लिखा आएगा लघु अंडमान को कार निकोबार से, मध्य अंडमान को कार निकोबार से, ऐसे करके आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ऐसे याद रखना लघु और कार निकोबार, और ऐसे अंडमान और निकोबार। नेक्स्ट क्वेश्चन, बेरन द्वीप अवस्थित है, तो कहाँ पर है? बंगाल की खाड़ी में, अरब सागर में, भूमध्य सागर में या चीन में? तो बेरन द्वीप आप सभी को पता है कहाँ पर स्थित है, ठीक है। तो ये आपका बंगाल की खाड़ी में स्थित है, ये चीज आपको यहाँ पर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस द्वीप समूह का उद्गम ज्वालामुखी से हुआ है? तो बेरन द्वीप का हुआ, ठीक है। एक मात्र सक्रिय ज्वालामुखी है अपने भारत में बेरन द्वीप, ये आपको यहाँ पर याद रखना है। हरि श्री हरिकोटा द्वीप अवस्थित है चिल्का झील के समीप, महानदी के मुहाने के समीप, पुलिकट झील के समीप, गोदावरी के मुहाने के समीप। तो कहाँ पर हो जाएगा आपका श्री हरिकोटा द्वीप? तो आपको पता है ये हो जाएगा पुलकिट झील के समीप। यहाँ पर ही आपको क्या देखने को मिलेगा? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, ठीक है। क्या देखने को मिलेगा आपको? सतीश धवन, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, ठीक है। ये आपको कहाँ पर? श्री हरिकोटा द्वीप में देखने को मिलेगा। इसरो का आपका क्या लॉन्चिंग व्हीकल, ठीक है, सेंटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लक्षद्वीप कहाँ पर है? तो लक्षद्वीप देखो कार निकोबार इधर है, तो लक्षद्वीप आपके छोटे छोटे से दिख रहे होंगे, ठीक है। इनको बड़ा द्वीप समूह भी लेकर आए हूं, तो ये हो जाएगा आपका कहाँ पर? देखो हिंद महासागर, अरब सागर, और उसके बाद क्या देखने को मिल रहा है आपको? उसके बाद बंगाल की खाड़ी और प्रशांत महासागर। हिंद महासागर तो आपको इसको नीचे देखने को मिलता है, बंगाल की खाड़ी तो बंगाल की खाड़ी ये बे ऑफ बंगाल, प्रशांत महासागर तो ये है नहीं, क्या हो जाएगा? अरब सागर, ठीक है। अरब सागर में आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये देख लो यहाँ पर लक्षद्वीप आपको दिख रहा होगा, लक्षद्वीप द्वीप समूह, ये सभी क्या छोटे छोटे द्वीप समूह है, ये आपको यहाँ पर याद रखना है, ठीक है। इनके नाम भी आपको दिख रहा होगा, इसको चेलट द्वीप, बित्रा द्वीप, किल्टन द्वीप, ठीक है, पित्ती द्वीप, एंड्रोड द्वीप, सुहेली द्वीप, ये आपको प्रमुख प्रमुख द्वीप जो है दिख रहे होंगे। इनका नाम याद रखने की जरूरत नहीं, लेकिन हाँ नो डिग्री का जरूर याद रख लेना। किसका? नो डिग्री। नो डिग्री किसको अलग करती है, ठीक है, तो मिनी कार को लक्षद्वीप से अलग करती है, ठीक है, मिनी कार को लक्षद्वीप से अलग करती है नो डिग्री। दस डिग्री मैंने बताया था तो अंडमान को निकोबार से करती है, फिर भी पूछे उसमें तो आपको क्या रखना, लघु अंडमान को कार निकोबार से, ठीक है, ये चीज याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पर आपको पुडुचेरी दिख रही होगी, ठीक है, पांडिचेरी, ये आपको ये इधर वाला जो है ना ये वाला इलाका है, ठीक है, ये वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से भारत में किस भाग में सामान्यतः प्रवाल द्वीप पाए जाते हैं? सुंदरवन के निकट, खंभात की खाड़ी के निकट, लक्षद्वीप के निकट, रामेश्वरम के निकट। तो ये पाए जाते हैं आपके लक्षद्वीप के निकट, ठीक है। ये वाले जो है ना अपने ये ये आपको पता होना चाहिए प्रवाल भित्ति से बने हैं, ठीक है, प्रवाल भित्ति से। और कार निकोबार, अंडमान निकोबार, तो ये आपको क्या याद रखना है, ये आपको हिमालय वाला क्षेत्र याद रखना है, ठीक है। हिमालय की जो उत्पत्ति होती है ये माना जाता है यहाँ से अपना टर्न ले लेता है और ये यहाँ तक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लक्षद्वीप टापू स्थित है, तो कहाँ पर स्थित है आपका ये? दक्षिण पश्चिम भारत में, दक्षिण भारत में, दक्षिण पूर्वी भारत में, बंगाल के निकट। तो सबसे पहले देखो दक्षिण पश्चिम, तो दक्षिण ये रहा, ठीक है, दक्षिण इधर है और पश्चिम भी इधर है, पूर्व इधर हो जाएगा और पश्चिम, दक्षिण पश्चिम में लक्षद्वीप यहाँ पर है, बिल्कुल सही। दक्षिण भारत में तो इधर तो हो नहीं सकते, दक्षिण और पूर्वी तो इधर तो आपका आ, क्या है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, तो बंगाल के निकट तो इधर तो हो ही नहीं सकते, आपको क्या है ए हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्न में से किस क्षेत्र में प्रवाल भित्ति नहीं पाई जाती? मन्नार की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी, लक्षद्वीप, मिनिकाय और उपयुक्त में से कोई नहीं, एक से अधिक या कैम्बे की खाड़ी। अब कैम्बे की खाड़ी के बारे में आपको क्या याद रखना है कि इसको हम खंबात की खाड़ी भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? खंबात की खाड़ी, ठीक है, ये आपको यहाँ पर याद रखना है, खंबात की खाड़ी। तो ये जो है कैम्बे की खाड़ी, यहाँ पर प्रवाल भित्ति नहीं पाई जाती, लेकिन मन्नार की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी, लक्षद्वीप और मिनिकाय में आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक द्वीप पर निर्मित भारत का सबसे बड़ा नगर, तो कौन सा हो जाएगा? मुंबई हो जाएगा। अब बहुत सारे बोलेंगे अच्छा मुंबई क्या द्वीप पर है, तो बिल्कुल ये द्वीप पर है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। क्या हो जाएगा कि एक द्वीप पर निर्मित भारत का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? मुंबई। लेकिन पोर्ट ब्लेयर कुल क्षेत्रफल के मुंबई से अधिक है, परंतु नगरीय क्षेत्र की दृष्टि से क्या होगा? मुंबई का क्षेत्रफल पोर्ट ब्लेयर के क्षेत्रफल से अधिक है, ये चीज आपको याद रखना है, ठीक है। ऐसे पोर्ट ब्लेयर ज्यादा बड़ा है, लेकिन मुंबई में क्या जनसंख्या ज्यादा रहती है, ये चीज आपको यहाँ पर याद रखना है। भारत का सर्वाधिक आबादी वाला द्वीप तो कौन सा हो जाएगा आपका? सालसेट। अब सालसेट ही आपका कहाँ पर है? तो सालसेट ही आपको याद रखना है जिसपे मुंबई स्थित है, ठीक है, ये सालसेट हो जाएगा, ये याद रख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोरी क्रीक निवेशिका स्थित है, तो कहाँ पर है? कच्छ की खाड़ी में, कच्छ के लिटिल रन में, खंबात की खाड़ी में, कच्छ के रन में। तो ये आपको यहाँ पर याद रखना है कि ये कहाँ पर हो जाएगा आपका, तो ये हो जाएगा कच्छ के रन में, ठीक है। अब कोरी क्रीक क्या है, तो आपको पता होगा सर क्रीक, ठीक है, सर क्रीक आपका क्या है, तो ये आपको याद रखना है कि पाकिस्तान पीए को और इंडिया के बीच में क्या है, एक विवादित क्षेत्र है, ठीक है, विवादित क्षेत्र है, जम्मू कश्मीर ही नहीं है। यहाँ पर भी आपको दिख रहा होगा, मैं जूम कर लूँ, एक मिनट रुकिएगा, ठीक है, ये आपको दिख रहा होगा यहाँ पर, ठीक है, ये वाला जो क्षेत्र है ना, ये यहाँ पर जहाँ हाथ रख रखा है मैंने, ये सर क्रीक वाली जगह है, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। ऐसे में आप, ठीक है, मैप नहीं है शायद, मैप लाना भूल गया मैं सर क्रीक वाला, तो आपको बताता हूँ यहाँ पर मैं, ठीक है, यहाँ पर भी नहीं है, ठीक है, ठीक है, तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, ठीक है। देखो ये क्वेश्चन भी आ गया, सर क्रीक विवाद तीन किन दो देशों के मध्य, तो ये आपको भारत और पाकिस्तान याद रखना है। ये वाला इतना सा इलाका है आपको यहाँ पर, ठीक है, दलदल वाला क्षेत्र है, तो ये आपको यहाँ पर याद रखना है। MPPSC ने देखो पूछा हुआ भी प्रश्न है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, लातूर किस प्रांत में स्थित है, तो आपको लातूर किस प्रांत में स्थित हो जाएगा, ये चीज अपनों को यहाँ पर याद रखना है, ठीक है। आंध्र प्रदेश में, गुजरात में, महाराष्ट्र में या मध्य प्रदेश में। उन्नीस सौ छन्नू का प्रश्न है, आपको देखने को मिल रहा होगा ये उन्नीस सौ छन्नू सा, तो ये आपको महाराष्ट्र में देखने को मिलेगा, ठीक है, महाराष्ट्र ये आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विदर्भ का प्रादेशिक नाम है भारत में और यह है गुजरात का अंग, महाराष्ट्र का, मध्य प्रदेश का, उड़ीसा का। तो विदर्भ भी आपने सुना होगा कहाँ पर देखने को मिलेगा आपको, महाराष्ट्र में देखने को मिलेगा, ठीक है। लातूर भी विदर्भ भी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न भारत के निम्न राज्यों में से किसमें भारत का कोहिनूर कहा जाता है? तो आपको याद रखना है किसको कहा जाता है, आंध्र प्रदेश को, ठीक है, कोहिनूर, भारत का कोहिनूर। और हीरा आपको देखना है तो अपने मध्य प्रदेश में पन्ना वाला, ठीक है, ये चीज आपको यहाँ पर याद रखना है। विश्व प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा प्राप्ति किया गया था, ठीक है, इसी कारण इस राज्य को क्या कहते हैं, भारत का कोहिनूर कहते हैं। और ये आपको हिस्ट्री में पढ़ोगे कोहिनूर की हिस्ट्री, ठीक है, कोहिनूर की हिस्ट्री के बारे में बोला जाता है किसी भी सम्राट ने क्या बोले इसको अपना है तो उसका सम्राट क्या हुआ, समाप्ति हो गया है, ठीक है। आप जितने भी मध्यकाल में पढ़ते हुए आओगे, ठीक है, प्राचीन से मध्यकाल में जितने सम्राट के पास गया ये हीरा तो क्या हुआ, उनका पतन हुआ है, ठीक है। अब फिर यहाँ से ब्रिटिश काल आया तो ब्रिटिश के पास भी ये क्या क्राउन के पास गया था, ठीक है, तो उस समय भी देखने को मिला कि उसका पतन ही हुआ ब्रिटिश का, ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखना है। तो कोहिनूर के बारे में ऐसी चीज़ें बोली जाती है कि जिसके पास भी गया उस सम्राट का साम्राज्य का पतन ही हुआ है। नेक्स्ट, भारत के किस राज्य को सिलिकॉन स्टेट के नाम से जाना जाता है? तो किसको, कर्नाटक को याद रखना है, ठीक है, ये चीज आपको यहाँ पे याद रखना है। कर्नाटक राज्य को सिलिकॉन स्टेट के नाम से जाना जाता है, ठीक है, आईटी पावर हाउस या सिलिकॉन स्टेट नाम से जैसे भी पुकारा जाता है, ये चीज आपको यहाँ पे याद रख लेना। और इसमें भी याद रखो तो प्रसिद्ध बेंगलोर, ठीक है, बेंगलुरु या बेंगलोर याद रखना, बेंगलुरु या बेंगलोर शहर को, ठीक है। क्षेत्रफल के क्रम से भारत के तीन बड़े राज्य राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान। तो अब आपको कौन से देखने को मिलेंगे इसमें, तो इसका सही आंसर आपको क्या हो जाएगा, तो मैं पो, पोल नहीं लगेगा यहाँ पर, मैं आपको बता ही देता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले आपको राजस्थान तो पता होगा, ठीक है, क्या है, राजस्थान सबसे बड़ा, ये चीज़ आपको यहाँ पर पता होगी, ठीक है, ये बना दिया अपन ने राजस्थान। फिर आपको क्या याद रखना, मध्य प्रदेश, ठीक है, तीस बयासी दो सौ बावन आपको पता होगा, ये मध्य प्रदेश बना दिया हमने, ठीक है, ये मध्य प्रदेश। फिर महाराष्ट्र, ये हमने महाराष्ट्र बना दिया। फिर आपका, फिर आपका आएगा उत्तर प्रदेश, ठीक है, उत्तर प्रदेश। तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, ये चीज आपको यहाँ पर याद रखना है। अब इनके क्षेत्रफल भी याद रख लो, ठीक है, एमपी का तो सबको याद होगा, लेकिन इसका भी याद रख लो, जो राजस्थान है तो आपको याद रखना है क्या, तीन लाख बयासी हजार दो सौ उनचालीस, ठीक है, ये याद रखना। एमपी का सभी को पता है तीस बयासी दो सौ बावन कितना है, तीस बयासी दो सौ बावन, ठीक है। अब महाराष्ट्र का भी याद रख लो, क्या हो जाएगा, तीन लाख सात हजार सात सौ तेरह, ठीक है। अब यूपी का भी याद रख लो, दो लाख चालीस हजार नौ सौ अट्ठाईस, कितना हो जाएगा, नौ सौ अट्ठाईस, ये आपको यहाँ पर याद होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा राज्य क्षेत्रफल दृष्टि से सबसे छोटा है? उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। देखो राजस्थान पहला, ये दूसरा, ये चौथा, तो उत्तराखंड आपका सबसे छोटा हो जाएगा, ठीक है, ये चीज आपको यहाँ पर याद रखना है। क्या हो जाएगा, उत्तराखंड आपका सबसे छोटा हो जाएगा। उत्तराखंड आपको कहाँ पर, यहाँ देखने को मिलेगा, यहाँ पर ही क्या देखने को मिलेगा आपको, पहाड़ों की रानी, ठीक है, पहाड़ों की रानी कौन होती है, पहाड़ों की रानी आपको मसूरी देखने को मिलेगी, ठीक है, मसूरी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा राज्य उत्तर पूर्वी राज्यों की सात बहनों का भाग नहीं है? मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा। तो इसका आंसर आपको कौन सा देखने को मिलेगा? पश्चिम बंगाल आपको नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है, जिसे हम सेवन सिस्टर बोलते हैं। तो सेवन सिस्टर में आपका कौन नहीं आता है? तो आपका पश्चिम बंगाल नहीं आता है। कौन कौन आता है ये चीज़ आप चाहो तो याद रख लो, ठीक है। अच्छा, मैप नहीं लाना भूल गया हूँ यहाँ पर, ठीक है, यही बना लेते हैं हम सेवन सिस्टर। तो सबसे पहले आपको सेवन सिस्टर बनाना है तो पहले मैप आपको इंडिया का याद होना चाहिए। तो सेवन सिस्टर में आपका कौन सा आता है, देखो इधर आपको याद रखना है, तो मैं जूम कर लेता हूँ पहले, ठीक है। तो यहाँ पर चलो, यहाँ पर बन नहीं रहा है क्योंकि ये झूम में लिख नहीं पा रहे हैं हम यहाँ पर। चलो इसको छोड़ो, यहाँ पर फिर मैं बता देता हूँ। तो आपको क्या याद रखना है, देखो सबसे पहले यहाँ पर इधर से चलेंगे, इसको यहाँ, ठीक है, ठीक है। तो ये आपका इधर तो क्या आ जाएगा, इधर आपका अरुणाचल प्रदेश, लेकिन यहाँ से आपको याद रखना है ये तीन स्टेट आपको यहाँ पर याद रखना है, ठीक है, तीन आप यहाँ पर याद रखोगे, ठीक है। तो ये अपन ने क्या नामी में पढ़ा था, ठीक है, ना से नागालैंड, माँ से मणि नाम मामी नमामि, ठीक है, नमामि, और मी से मणि मिजोरम, मिजोरम, मणिपुर और नागालैंड। तो इसमें याद रखना ना मा मी, ठीक है, नामामी याद रखना, नमामि गंगा याद जैसा है ना, नामामी, तो आपको याद रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से निम्नलिखित राज्यों में के समूह में कौन सा तेलंगाना राज्य की सीमा बनाता है? तो कौन आपका तेलंगाना सीमा राज्य बनाता है? देखो आपको मैप याद होना चाहिए, तो आप मान लो ये आपका यहाँ पर तेलंगाना है, ठीक है, मैं मैप बना देता हूँ यहाँ पर, ठीक है, ये मैप याद होगा आपको तो आराम से बना पाओगे। अब इसका अगल बगल अपन दूसरा ले लेते हैं, ठीक है। तो देखो इधर से आपका यहाँ से यहाँ तक क्या लग जाता है, तो इधर आपका महाराष्ट्र लग जाता है, ठीक है, एमपी नहीं लगता यहाँ से। फिर यहाँ से आपको छत्तीसगढ़ लग जाता है, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। फिर आपका यहाँ से आंध्र प्रदेश लग जाता है, ये चीज़ यहाँ तक, ठीक है। फिर इधर आपका क्या लग जाता है, तो इधर आपका कर्नाटक लग जाता है, ठीक है, क्या लग जाता है ये कर्नाटक, और ये आपको पता है ये केरल हो जाता है। फिर ये आपका क्या हो जाता है, तो तमिलनाडु, ये आंध्र प्रदेश। तो तेलंगाना का कौन सा लगता है, देखो महाराष्ट्र, तो महाराष्ट्र इसमें है, इसमें भी है, इसमें नहीं है, तो ये काट दो, इसमें भी है। अब उसके अलावा छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ इसमें है, इसमें नहीं है, इसको काट दो, इसमें, इसमें है लेकिन इसमें महाराष्ट्र नहीं है, तो ये भी कट गया। इसमें छत्तीसगढ़ भी है, महाराष्ट्र भी। अब क्या आ गया हमारा आंध्र प्रदेश, ठीक है, क्या आ गया आंध्र प्रदेश, तो आंध्र प्रदेश इसमें नहीं है, इसमें है तो आंध्र प्रदेश है, इसमें कर्नाटक भी, तो ये आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो देखो त्रिपुरा, ये आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, ठीक है, त्रिपुरा। फिर मणिपुर, अभी मैंने बताया आपको मणिपुर, ठीक है। फिर नागालैंड में यहाँ पर बताया था मैंने। फिर आपका अरुणाचल प्रदेश एपी, तो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या हो जाएगी? ईटानगर, बिल्कुल सही। फिर त्रिपुरा की क्या हो जाएगी आपकी? तो त्रिपुरा की आ, क्या हो जाएगी आपकी? अगरतला, बिल्कुल सही। नागालैंड की क्या हो जाएगी? कोहिमा, बिल्कुल सही। अरुणाचल मणिपुर की क्या हो जाएगी? तो मणिपुर की इम्फॉल हो जाएगी, ठीक है, क्या हो जाएगी? इम्फॉल, इम्फॉल मणिपुर की राजधानी हो जाएगी, ठीक है, मणिपुर की। अब आइजोल किसकी राजधानी है? तो आइजोल आपको याद रखना है मिजोरम की, ठीक है, मिजोरम। नेक्स्ट क्वेश्चन, ईटानगर किसकी राजधानी? तो अभी अपन ने देखा किसकी राजधानी, अरुणाचल प्रदेश की आपको राजधानी हो जाएगी ईटानगर। नेक्स्ट, भारत के उन्नीसवें राज्य की राजधानी क्या है? हैदराबाद, पणजी, विशाखा विशाखापट्टनम या सिलवासा। MPPSC 2000 को पूछा गया आपका, 16 में पूछा गया प्रश्न है कि आपका जो उन्नीसवां राज्य बना था उसकी राजधानी आपको क्या देखने को मिलेगी। तो देखो इसमें आपको कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं रखना है कि आंध्र प्रदेश का विभक्त हुआ था आपका, तो आंध्र प्रदेश आपका आ, याद रखना है, आंध्र प्रदेश से आपको तेलंगाना विभाजित करके बनाया गया था, ठीक है, तेलंगाना आंध्र प्रदेश से 2014 में। तो उससे पहले कितने राज्य थे? तो उससे पहले अपने यहाँ पर अट्ठाईस राज्य थे और उनतीसवां राज्य बनाया गया था, ठीक है, ये चीज याद रखना। तो अभी कितने, अभी टोटल फिर वापस अट्ठाईस ही है, क्योंकि आपका जो जम्मू कश्मीर था इसको क्या किया गया, केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। तो क्या याद रखना है आपको कि जो है आपकी क्या हो जाएगी इसकी राजधानी, तो हैदराबाद हो जाएगी, ठीक है, उन्नीसवें। अब कौन सा बना था? तेलंगाना, ये चीज आपको याद रखना, 2014 में बना था नया। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का कौन सा राज्य अधिकतम राज्य की सीमा को छूता है? ये मैप आ गया आपके सामने, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक या उत्तर प्रदेश। तो कौन सा राज्य आपको ज्यादा छूता है? तो इसमें आपको मैप में देख के पता लग रहा होगा। देखो उत्तर प्रदेश का सही आंसर है, उत्तराखंड से लगता है, हरियाणा से लगता है, दिल्ली से लगता है, मध्य प्रदेश से, छत्तीसगढ़ से, झारखंड से, बिहार से। तो एक दो तीन, राजस्थान से भी चार पाँच छः सात आठ, ठीक है, आठ, आठ से नौ राज्य को करीब लगता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और पश्चिम बंगाल से भी लगता है ये। तो किस किस से लग रहा है एक बार और यहाँ पर देख लो, बिल्कुल कंफ्यूजन मत रखो माइंड में।
तो देखो ये आपको सबसे पहले यूपी उत्तराखंड से याद रखना है, फिर किससे, हरियाणा से याद रखना है, किससे याद रखना है, हरियाणा से याद रखना है, ठीक है। ये चीज़ आपको यहाँ पर याद रखना है। उसके अलावा दिल्ली, फिर राजस्थान, फिर एमपी, फिर छत्तीसगढ़, फिर झारखंड, फिर बिहार, ये चीज़ आपको यहाँ पर दिख रही होगी, ठीक है। तो इस प्रकार आपका कितने टोटल राज्य हो गए, तो आठ हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात और पश्चिम बंगाल आठ, और एक आपका यूटी से लगती है। ये चीज़ आपको यहाँ पर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश की राज्य की सीमा को नहीं छूता है, तो देखो उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़, झारखंड को नहीं छूता है, तो झारखंड इसका सही। MPPSC 2019 में पूछा गया प्रश्न। फिर भारत में केंद्र शासित राज्यों की संख्या कितनी है, पाँच, सात, नौ, ग्यारह। तो आपको ये कमेंट करके बताना इसका आंसर, ठीक है। बहुत सारों को इसमें कंफ्यूजन होगा, लेकिन अभी वर्तमान में कितने हो जाएंगे, तो आठ हो जाएंगे, ठीक है, आठ वर्तमान में हो जाएंगे। अब कैसे हो जाएंगे, देखो जब अपना आज ये जम्मू कश्मीर नहीं बना था उससे पहले कितने थे, तो आपके आठ थे, ठीक है, कितने थे, आठ थे, ये चीज आपको याद रखना है। और जम्मू कश्मीर बन गया तो नौ हो गए, नौ हो गए, ठीक है। अब वापस क्या हुआ, वापस ये होता है कि जो आ, आपका दादर और नागर हवेली और दमन और दीव थे ना, इन दोनों को क्या कर दिया गया, विलय कर दिया गया, ठीक है। तो नौ से वापस कितने हो गए आपके, आठ हो गए, ये चीज आपको पता होगी, ठीक है। कब किए गए ये, तो आपके 2020 में किए गए थे, ठीक है। ये चीज आपको याद रखना है, 26 जनवरी 2020 को किसको, दमन और दाम, क्या बोलते हैं, दादर और नागर हवेली, दमन और दीव को विलय कर दिया गया। तो पहले नौ थे, जम्मू कश्मीर बना, फिर जम्मू कश्मीर बनने के बाद क्या हुआ कि दादर और नागर हवेली को विलय कर दिया, तो इसका क्या हो गया, एक हो गया, तो इसलिए वापस से आपका वर्तमान में आठ हो गए केंद्र शासित प्रदेश। अब आप ले, आप लोगों के लिए होमवर्क है, चलो बता ही देता हूं मैं यहाँ पर। देखो जम्मू कश्मीर एक, लद्दाख दो, दिल्ली तीन, चंडीगढ़ चार, दादर एंड दमन और जो ये, ये कितना हो गया आपका पाँच, फिर लक्षद्वीप छः, पुडुचेरी सात और अंडमान निकोबार आठ होगा, ठीक है। ये चीज आपको यहाँ पर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे बड़ा संघ राज्य कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा संघ राज्य आपका दिल्ली हो जाएगा, ठीक है। ये चीज आपको यहाँ पर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाएगा लक्षद्वीप। दमन और दीव के बारे में कौन सा कथन सत्य है? स्वतंत्र ब्रिटिश अध्यापित मतलब स्वतंत्रता ब्रिटिश अध्यापित में था, ठीक है। दमन और दीव के बीच खंबात की खाड़ी है, इसकी राजधानी क्या देखने को मिलेगी आपको? दमन इसकी राजधानी देखने को मिलेगी। देखो इसमें क्या हो जाएगा, इस पे जो था ना आपका ब्रिटिश का नहीं था, किसका था? पुर्तगालियों का, ठीक है। किसका था? पुर्तगाली, पुर्तगाली आपको यहाँ पर याद रखना है।
पुर्तगालियों का इसका पर अधिकार था। तो एक तो गलत हो गया, तो यहाँ से ये भी गलत, ये भी गलत, और उपयुक्त में से कोई नहीं तो हो नहीं सकता। दमन और दीव के बीच खंबात की खाड़ी आपकी स्थित है, तो बिल्कुल सही, दमन और दीव के बीच में आपको खंबात की खाड़ी दिखेगी और इसकी राजधानी क्या है, दमन आपको देखने को मिलेगी। MPPSC का ही प्रश्न है। निम्न में से कौन सा केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? गोवा नहीं है। गोवा क्या है आपका? राज्य, ठीक है, क्या है आपका? राज्य है। नेक्स्ट, चलो ये क्वेश्चन हमारे यहाँ पर ही खत्म होते हैं, ठीक है। तो अभी तक हमने क्या देख लिया यहाँ पर, मैं आप लोगों को एक बार और बता दूं, ठीक है। तो हमने अभी तक जो देख लिया उसको हम एक बार आपके सामने बता देते हैं, उसके बाद हम इस क्लास को क्या करेंगे, खत्म करेंगे। तो अभी तक हमने इसकी, ठीक है, ये रहा यहाँ पर, अभी तक हमने इसमें क्या क्या देख लिया, देखो आपको सामने दिख रहा होगा यहाँ पर भौतिक विभाजन हम पढ़ चुके हैं। तो भौतिक विभाजन में हमने क्या क्या देख लिया था, भारत के प्राकृतिक प्रदेश देख लिए, उत्तर के पर्वतीय प्रदेश भी, दक्षिण मध्य की पहाड़ियाँ भी देख ली, पर्वत चोटियाँ भी देख ली, घाटियाँ भी देख ली, दर्रे भी देख ली, हिमनद भी देख ली, पठार भी देख लिए, तटीय भाग भी देख लिया, पूर्वी पश्चिम द्वीप समूह भी देख लिया, बंगाल की खाड़ी वाले और अरब सागर, केंद्र शासित प्रदेश भी देख लिए, ठीक है, जिसमें राज्य भी देख लिए और केंद्र शासित प्रदेश भी देख लिए। बस इसके बाद हम कल से स्टार्ट करेंगे क्या, भारत की नदियाँ, ठीक है, या अपवाह तंत्र, अपवाह तंत्र, ये चीज आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। और एक निवेदन आपसे कि आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा हो तो क्या करें, वीडियो को लाइक कर दे पहले तो, फिर उसके बाद वीडियो अच्छा लगा हो, हमारी सीरीज अच्छी लगी हो तो इसमें क्या कर सकते हैं, आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और हमने playlist बना दी है काहे की, आपकी भूगोल की और आपकी संविधान पॉलिटी की, ठीक है, संविधान की playlist बना दी जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप playlist को ऐड कर लीजिएगा और क्लास को आप देखते रहिएगा, ठीक है। अभी हमारे इनमें दो दो तीन तीन क्लास हुई है, तो पूरी आपको घटना चक्र कराएंगे। मुश्किल से घटना चक्र 20 से 22 क्लास में कंप्लीट हो जाती है, ठीक है। 22 क्लास में पॉलिटी घटना चक्र हमने करवा चुके हैं, लेकिन यहाँ पर स्लो स्लो कर रहे हैं हम, तो फिर भी मान लो 25 क्लास में आपकी सभी घटना चक्र कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है, सभी मतलब भूगोल की और संविधान की, पॉलिटी की। तो इस क्लास को करते हैं यही खत्म, ठीक है। अगर कोई डाउट आउट रह गया हो तो कमेंट कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा।